हेलो बच्चों, आज सुनो, आज हम लोग बहुत बढ़िया बढ़िया नई नई बातें करेंगे, देखना तुम्हें मजा आएगा एकदम, ठीक है। तो क्या क्या बात करूंगा मैं आज आपके साथ? आपके साथ आज मैं बात करूंगा लॉग की। किसकी बात करूंगा? एक तो लॉग की, और हम बात करेंगे साथ में थोड़ी थोड़ी Trigonometry की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? Trigonometry की बात करेंगे। अच्छा भाई, Trigonometry की बात कर लेंगे, और क्या क्या बात करेंगे? चलो इतना ही करेंगे आज हम लोग। क्या पढ़ेंगे आज हम? थोड़ा सा लॉग पढ़ेंगे और थोड़ी सी Trigonometry पढ़ेंगे। सुनो जरा एक बार, तो ये लॉग ये क्या होता है, है ना? लॉग एक बेटा एक मैथमेटिकल फंक्शन ही है बस। क्या है ये? मैथमेटिकल फंक्शन। क्या है ये? शादी ब्याह वाला फंक्शन नहीं है ये, मैथमेटिकल फंक्शन है, मतलब कोई इक्वेशन विक्वेशन में यूज होता है लॉग, ठीक है। और मतलब क्या होता है इसका, वो सुने जरा एक बार। देखो बेटा सुनो, तो जैसे एक्सपोनेंशियल के बारे में मैं थोड़ा थोड़ा जानता हूँ ना, एक्सपोनेंशियल मतलब क्या? मतलब कि जैसे ऐसा कि दो की पावर तीन कितना होता है, दो दूनी चार दूनी आठ। तो बेटा जब मैंने ये लिखा तो इसमें ये दो क्या है, देखो ये एक्सपोनेंशियल कहते हैं इसको, एक्सपोनेंशियल फॉर्मेट कहते हैं, एक्सपोनेंशियल फॉर्मेट क्या कहते हैं इसे, एक्सपोनेंशियल फॉर्मेट। इसमें जो दो है ना, ये दो है बेस, ये दो है बेस, ये जो तीन है ना, इसको तुम पावर कह लो, है ना, इसको तुम एक्सपोनेंट कह लो, जो तुम्हारा मन करे कह लो, एक्सपोनेंट कह लो, पावर कह लो। और ये जो एट है ना, इसको कहते हैं आर्ग्यूमेंट। क्या कहते हैं इसको? आर्ग्यूमेंट। तो आठ को लिखने का देखो दो तरीका हुआ, क्या? एक तो आपने इसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखा, कैसे? Two to the power three, और एक होती है logarithmic form, logarithmic form, logarithmic form क्या कहा गया सुनो जरा एक बार, लिखने का तरीका है बस और कुछ भी नहीं है, सुनना जरा ध्यान से। तो लॉगरिथमिक देखो क्या हुआ कि बेस की पावर तीन क्या हुई आठ, बेस की पावर कितनी हुई तीन, आठ हुई। तो लॉग में अगर मुझे इस नंबर का लिखना होता तो मैं ऐसे लिखता, कैसे कि भैया ध्यान से सुनो, लॉग क्या लिखता, लॉग बोलता कि बेस की पावर, बेस की पावर, बेस क्या था दो है ना, बेस की पावर को कितना राइज करूं, बेस की पावर को कितना राइज करूं कि आठ आ जाए, बेस की पावर को कितना राइज करूं कि आठ आ जाए। तो इस नंबर को लिखना होता तो यहां पर मैं क्या लिखता, एक्स की वैल्यू क्या आती, तीन आती। तो मैं क्या लिखा कि बेस की वैल्यू को, बेस की वैल्यू को अगर थ्री टाइम्स राइज करें, मतलब कि अगर टू की पावर थ्री होगी तो आंसर आएगा एट, आंसर आएगा एट। मतलब कि लॉग टू, पढ़ना कैसे इसको, log two, log eight with base two, या फिर ऐसा पढ़ लें कि log with base two of eight, log with base two of eight is equal to three, log with base two of eight is equal to three. पक्की बात एकदम सोच ले और करते हैं देखो थोड़ी सी प्रैक्टिस, है ना, ऐसे कैसे बिना प्रैक्टिस करे हुए थोड़ी छोड़ेंगे, ताकि हर एक बच्चे को समझ आना चाहिए। हम ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो। तो मैं जानता हूं कि तीन की पावर तीन कितना होता है, तीन तीन होते हैं सत्ताईस, तो ट्वेंटी सेवन होता है ना। तो सुनो, लॉग में लिखना होता तो ऐसे लिखते कि लॉग देखो बेस की पावर को कितना राइज करूँ कि आंसर 27 आ जाए। तुम्हें बात समझ आ गई कि बेस की पावर को कितना राइज करूँ कि आंसर 27 आ जाए, ठीक है। तो ये हुआ log three, log with base three of 27 is equal to 3, ठीक है। तो आज के बाद अगर आपसे कभी कोई कैलकुलेट करवाए, आपसे कोई पूछे कि log 3 27 ball कितना है, तो उसका मतलब आपको समझ आना चाहिए कि 3 की पावर को भैया कितना राइज करूँ कि आंसर 27 आए, तो आपको पता है कि कितना राइज करना होता है, 3। कितना राइज करना होता है, 3। उसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। और कभी आपको पता है ये सब पूछा भी नहीं जाएगा, कभी नहीं पूछा जाएगा। मैं तो एक जनरल फॉर्मुलेशन आपको बता देता हूँ कि अगर मैंने बोला कि अपन ने let, let us assume, let us assume we have, let us assume we have a to the power x is equal to n, a to the power x is equal to n, तो क्या मतलब हुआ इसका, क्या मतलब हुआ लॉग में लिखें तो, लॉग में कैसे लिखेंगे कि बेस की पावर को, के बेस की पावर को कितना राइज करें, कि बेस की पावर को कितना राइज करें कि n आ जाए, क्या आ जाए, n आ जाए। और n क्या होता है, a to the power x, तो क्या हुआ कि लॉग ऑफ, के log of a with base a और a to the power x is equal to x। That's how you define log, that's how you define log. पर अपने को इससे कोई परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं, थोड़ा बहुत समझ आ जाए तो बहुत अच्छा, नहीं आए तो कोई टेंशन वाली बात नहीं। पर याद क्या करना है वो सुने, इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं बेटा, इसकी क्या है, कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि मुझे याद होनी चाहिए। क्या कहता है कि log of m by n, कभी ऐसा नंबर मिले कि log of m by n, तो उसको आप ऐसा लिख सकते हो हमेशा, कैसा, log of m minus log of n। क्या लिख सकते हो, log of m minus log of n। इसी तरह से अगर ऐसा मिल जाए कि log of m into n, तो आप उसको ऐसा लिख सकते हो log of m plus log of n, ठीक है। कभी-कभी ऐसा मिल जाए कि log of के log of m to the power n, तो आप उसको ऐसा लिख सकते हो, कैसे, n log of m। कैसे लिख सकते हो, n log of m। ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। आज के बाद मुझे कंठस्थ होनी चाहिए, आज के बाद मुझे ये कंठस्थ होनी चाहिए। बेटा ये गणित है, गणित तो क्या मैं तुम्हें बेसिकली भाषा सिखा रहा हूँ अभी। तुमने वो पहली वाली वीडियो तो देखी होगी ना, what is, what is physics, मैंने डाली थी वो वीडियो, तुमने देखी या नहीं देखी तो, और नहीं देखी तो कोई नहीं, मैं तुम्हें डाल दूंगा ये वीडियो इस ग्रुप पे भी मैं डाल दूंगा ताकि तुम वो वीडियो देख पाओ। नहीं तो तुम मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और चैनल जिस चैनल पर तुम ये वीडियो देख रहे हो उस चैनल पर नहीं, चैनल कौन सा है, चैनल है ये वाला, देखो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कौन सा, W W W dot YouTube dot com slash fun with physics, fun with फिजिक्स, ठीक है, ये है वो चैनल, ठीक है। आप क्या करेंगे, यूट्यूब पर जाएंगे, ऊपर स्लैश लगा के ऐसे लिख देंगे फन विद फिजिक्स, तो या तो आप ऐसे लिख दीजिए या फिर यूट्यूब पर जो सर्च बार आता है आप उस पर सीधा लिख दीजिए ऐसे फन विद फिजिक्स, तो आपको दिख जाएगा। फिर ना एक बच्चा सा दिखेगा, आइकन जो दिखेगा लोगों को बच्चा सा ऐसा पेड़ सा दिख जाएगा, तो तुम्हें समझ आ जाएगा कि हाँ ये चैनल है, ठीक है। उसके उस चैनल के ऊपर जाके तुम वो वीडियो देखना, तुम्हें समझ आ जाएगा, ठीक है, कि क्यों गणित सीखना इतना ज़्यादा ज़रूरी है, मैं क्यों गणित के पीछे इतना ज़्यादा पड़ा हुआ हूँ, तुम्हें सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। पक्की बात एकदम, सोच ले। अच्छा भाई बहुत बढ़िया, आओ सुनो, तो इसको जरा एक बार नोट करो, फिर चर्चा को हम थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, करो। देखो अब थोड़े से एग्जाम्पल लेके मैं तुम्हें इलस्ट्रेट करता हूँ। देखो प्रॉब्लम किस तरह से पूछी जाती है। देखो बोला गया कि some function f of x is given as this, कैसे बोला गया, ऐसे कैसे, log x square by y cube ऐसे दिया गया है, ठीक है। तो बोला इसको चलो सिंप्लीफाई करो थोड़ा सा, तो मैंने कहा देखो आओ बेटा सिंप्लीफाई करते हैं। तो ये m by log a by b वाली फॉर्मेट है ना, तो कैसे लिखेंगे इसको, देखो ऐसे लिख सकते हैं log of x square minus log of y cube, ऐसे लिख सकते हैं ना इसको, प्रॉपर्टी है मैं जानता हूँ। और इसको देखो ऐसे लिख सकता हूँ two log of x minus three log of y, ऐसा लिख सकते हैं ना इसको। अरे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं ना, पावर को आप पीछे बढ़ा दिया है ना, और फिर उसके मतलब जो पीछे पावर होती है उसको आगे ला सकते हैं, आगे वाले को पीछे बढ़ा सकते हैं, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है, कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। या फिर तुम्हें इस तरह से सवाल पूछा जाए, सवाल इस तरह से पूछा जाए कि भाई कोई फंक्शन ऐसा है, बोला जाए four log of x plus five या एट लॉग ऑफ वाई, बोला कि इसको सिंप्लीफाई करो, इसको करो सिंप्लीफाई, तो कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, ध्यान से देखो। तो मैंने कहा इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, कैसे, लॉग ऑफ एक्स की पावर फोर, फोर को ऊपर ले जा सकते हैं, plus log of y to the power eight, eight को ऊपर ले जा सकते हैं, और बीच में प्लस का साइन है तो क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई करके दे सकते हैं। तो कैसे लिखेंगे, log of x power four और वाई पावर एट, ऐसा लिख सकते हैं, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं। क्या तुम्हें समझ आ गया बेटा? लॉग के बारे में सिर्फ अभी मुझे इतना ही ज्ञान करना है, बाकी का जो ज्ञान होगा समय के साथ मैं आपको दूंगा, बस तुम्हें ये दो तीन प्रॉपर्टी मेमोराइज करनी है, ठीक है। अभी मेमोराइज करने का खेल है ये, ठीक है, याद करने का खेल है अभी तो सारा का सारा, फिर जो समझने का खेल है वो बाद में आएगा। भाषा अगर सीख गया तो फिर समझने में कोई मुश्किल उसमें नहीं है, पक्की बात एकदम, सोच ले। चलो आ जाओ सुनो, तो अब मैं तुम्हारे साथ थोड़ी सी Trigonometry की चर्चा करता हूँ। मैं ऐसा अज्यूम कर रहा हूँ कि तुम्हारे को Trigonometry का बेसिक बेसिक ज्ञान है, मतलब कि वो जो नो आइडेंटिटी होती है, नो आइडेंटिटी कौन कौन सी, ये वाली पहली आइडेंटिटी तो यही होती है ना, sine square x plus cos square x is equal to one. मैं ऐसा अज्यूम कर रहा हूँ तुम्हें ये आती है। इसके अलावा तुम्हें ये भी पता है कि साइन स्क्वायर एक्स को one minus cos square x भी लिख देते हैं उस तरफ ले जाके, या फिर कॉस स्क्वायर एक्स को one minus sine square x भी लिख देते हैं। मैं ऐसा अज्यूम कर रहा हूँ कि ये तीन तुम्हें आती हैं। फिर तुम्हें याद हो तो अगर दसवीं में पढ़ के आए हो तो फिर इसको साइन से डिवाइड कर देते थे, है ना, फिर तीन आती थी, फिर एक बार कॉस से डिवाइड कर देते फिर तीन आती थी। तो ये नो आइडेंटिटी तुम्हें आती है, मैं ऐसा अज्यूम कर रहा हूँ। और मैं ऐसा अज्यूम कर रहा हूँ कि तुम्हें जीरो से लेकर नब्बे तक के सारे वैल्यूज तुम्हें याद है। मतलब कैसे करते थे, सीरीज बनाते थे, zero, thirty, forty five, sixty, ninety, याद है ना। फिर क्या करते थे, सबको ऐसे गिनती लिख देते थे इसके नीचे, कैसे, zero, one, two, three, four, फिर फोर से डिवाइड कर देते थे। ऐसा करके आए हो ना, सब याद है कि नहीं याद है तुम्हें, है ना। ऐसे फिर अंडर रूट लगा देते थे, है ना। अब जो वैल्यू आएगी पहले साइन की वैल्यू आएगी, है ना, क्या आया ये? ज़ीरो, ये आया वन बाय टू, ये आया कितना? One by under root two, one by under root two, और ये कितना आया? Under root three by two, ये आया वन। इसी तरह से कॉस क्या आता था? ये आता था वन, फिर ये आता था under root three by two, ये आता था one by under root two, ये वन बाय टू और ये ज़ीरो। याद है कि नहीं याद है तुम्हें? पक्की बात है एकदम, सोच लो बेटा, कोई घबराहट नहीं मन के अंदर किसी प्रकार की। इसी तरह से टेन की वैल्यू आती थी, इनको डिवाइड करके ये ज़ीरो हो जाता था, ये not defined था, ये कितना आता था? वन आता था, ये कितना था? वन बाय टू, और नीचे फिर जाओगे तो अंडर रूट थ्री, तो आता था one by under root three, और इसी तरह से ये अंडर रूट थ्री। तो I think ये सारी बातें तुम्हें आती हैं। और मुझे, मैं ऐसा अज्यूम कर रहा हूँ कि तुम्हें पता है कि साइन कॉस और टेन क्या होता है, है ना? कि अगर एक राइट एंगल ट्राइंगल हो, कि अगर एक राइट एंगल ट्राइंगल हो जिसमें अगर ये थीटा है तो मैं जानता हूँ कि थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर होता है। थीटा के सामने वाला क्या होता है बेटा? परपेंडिकुलर होता है, और थीटा हाइपोटेन्यूज और बेस के बीच में बनता है। बनता है कि नहीं बनता है? ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है और ये हाइपोटेन्यूज है। और ये सब बातें तुम पढ़ के आए होगे, है ना? पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, या पंडित बद्री प्रसाद, जो भी तुमने पढ़ा हो, है ना? तो मुझे पता है, क्या पता है मुझे, अभी तक मैं पढ़ के आया हूँ कि परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज के रेशियो को ही साइन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? साइन। इसके नाम रख दिया गया बस, है ना? परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज के जो रेशियो है, मतलब बेस और हाइपोटेन्यूज का जो रेशियो है उसे ही कॉस बोला जाता है। फिर आप इन दोनों को डिवाइड कर दो, साइन डिवाइड बाय कॉस कर दो, वो क्या होता है? टेन। वो क्या होता है? टेन। जब आप साइन डिवाइड बाय कॉस करोगे ना तो पी बाय एच और फिर एच बाय बी है ना, तो एच एच कट जाएँगे, पी बाय बी बचेगा। क्या बचेगा? पी बाय बी। इसे ही बोला जाता है टेन, इसे ही बोला जाता है टेन। तो मैं ऐसा अज्यूम कर रहा हूँ कि 90 डिग्री तक के एंगल की Trigonometry, ये सारे रेशियोज, ये बेसिक ट्रायंगल, ये तीन नो आइडेंटिटी, ये सब तुम्हें आती है, ये ऐसा मैं अज्यूम कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद फिर अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ, ठीक है। चलो करो एक बार नोट। बेटा इस वीडियो में मेनली मैं आपको 90 डिग्री से ज़्यादा की जो Trigonometry है ना, मैं आपको वो सिखाऊँगा। सुनना ज़रा कैसे, उसके पहले मैं तुम्हें थोड़ा सा बेसिक बेसिक ज्ञान देता हूँ। क्या बेसिक ज्ञान, क्या बेसिक ज्ञान, जैसे कि मैंने बोला कि मान लीजिए कि चलिए ये एक्स एक्सिस है, ठीक है। हालाँकि बाद में तुम्हें ये सब मुझे एक फार्मूला बता के, एक छोटा ट्रिक बता के याद ही करवाना है, पर मैं तुम्हें रटवाना नहीं चाहता, तुम्हें समझाना चाहता हूँ पीछे क्या है, ठीक है। तो उसे समझो ज़रा, मेमोराइज भी करें तो समझ के करें एक बार ना, तो अच्छा लगता है। फिर मैंने बोला ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ठीक है, ऐसा बोला मैंने। फिर मैंने क्या बोला, मैंने कहा चलो यहाँ पर अपन एक ऐसे एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं, ठीक है। ध्यान से देख तो राइट एंगल ट्रायंगल हो गई ना, ये हो गया उसका बेस और ये हो गया उसका परपेंडिकुलर, है ना। मैंने कहा चलो यहाँ पर भी ऐसे इसको एक परपेंडिकुलर ऐसे मिला देते हैं, तो यहाँ पर भी एक देखो ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गई। मैंने कहा चलो नीचे भी मिला देते हैं, तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल हो गई। मैंने कहा यहाँ पर भी मिला देते हैं और ये क्या हो गई, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल हो गई। क्या तुम्हें बात समझ आई? अब तुम देख रहे हो बेटा, अब ये चार भागों में जैसे मैंने बांट दिया ना, इसको फर्स्ट क्वाड्रेंट बोलते हैं, इसको सेकंड क्वाड्रेंट बोलते हैं, इसको थर्ड क्वाड्रेंट बोलते हैं, इसको फोर्थ क्वाड्रेंट बोलते हैं, ठीक है। तो एक्स वाई एक्सिस से मैंने चार क्वाड्रेंट बना दी, पहली क्वाड्रेंट, दूसरी क्वाड्रेंट, तीसरी क्वाड्रेंट और चौथी क्वाड्रेंट। अब तुम बहुत ध्यान से सुनना जरा, ध्यान से सुनो। तो पहली वाली जो ट्रायंगल है, देखो पहली वाली जो ट्रायंगल है उसमें तुम मुझे एक बात बताओ, तो मैंने नंबर लाइन तो पढ़ा है ना, तो मतलब इधर के नंबर सारे पॉजिटिव, इधर के नंबर सारे नेगेटिव, ऊपर के नंबर सारे पॉजिटिव, नीचे के नंबर सारे नेगेटिव, इधर की सारी दूरी पॉजिटिव, इधर की सारी दूरी नेगेटिव, ऊपर की सारी दूरी पॉजिटिव, नीचे की सारी दूरी नेगेटिव। ये बेसिक बेसिक बातें हैं, ये मैं जानता हूँ, है ना। तो ध्यान से सुन, तो पहली वाली क्वाड्रेंट में तुम देखोगे कि जो राइट एंगल ट्रायंगल है ना, इसका बेस पॉजिटिव है, इसका बेस पॉजिटिव है, इसका जो परपेंडिकुलर है वो भी पॉजिटिव है, और जो हाइपोटेन्यूज है ना बेटा वो तो हमेशा ही पॉजिटिव होता है। क्यों क्यों क्यों? क्योंकि हाइपोटेन्यूज ये होता है अंडर रूट बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। अब अगर नेगेटिव भी होगा बेस मान लो, या परपेंडिकुलर अगर नेगेटिव भी हुआ तो स्क्वायर होके तो पॉजिटिव ही हो जाना है, तो हाइपोटेन्यूज तो हमेशा ऑलवेज पॉजिटिव, ऑलवेज पॉजिटिव, इसमें कोई समस्या वाली बात नहीं। अब ध्यान से सुन, ध्यान सुन, तो दूसरी क्वाड्रेंट में मैं क्या देखता हूँ कि बेस तो नेगेटिव है, बेस तो नेगेटिव है, पर परपेंडिकुलर पॉजिटिव है और हाइपोटेन्यूज तो हमेशा पॉजिटिव ही है, हाइपोटेन्यूज तो हमेशा पॉजिटिव ही है। तीसरे क्वाड्रेंट में देखो तो बेस भी नेगेटिव और परपेंडिकुलर भी नेगेटिव और हाइपोटेन्यूज तो हमेशा पॉजिटिव है ना। अब फोर्थ क्वाड्रेंट में देखो तो बेस तो पॉजिटिव, अरे परपेंडिकुलर तो नेगेटिव और हाइपोटेन्यूज तो ऑलवेज पॉजिटिव। अब बेटा मैं इन तीनों के रेशियो की बात करता हूँ, किस किस रेशियो की तुमने पढ़ा होगा ना, फिर से बोलो, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। मैं तो कहता हूँ पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा। तुम ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, तो पी बाय एच को क्या बोला था? साइन बोला था। क्या बोला था? साइन। बेस बाय हाइपोटेन्यूज को क्या बोला था? कॉस बोला था। और परपेंडिकुलर बाय बेस को क्या बोला था बेटा? टेन बोला था। क्या बोला था? टेन। अच्छा, वन बाय साइन क्या होता है? कॉसिकेंट। अच्छा, वन बाय कॉस क्या होता है? सीकेंट। वन बाय टेन क्या होता है? कॉट, है ना। ये छह रेशो होते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो होते हैं, है ना, ये मुझे पता है, है ना, पता है कि नहीं पता है यार? अब ध्यान से सुन, तो अगर सारे के सारे ये नंबर्स पॉजिटिव हैं तो इनके रेशो भी पॉजिटिव, मतलब कि छह के छह रेशो पहली क्वाड्रेंट में ऑल पॉजिटिव, ऑल पॉजिटिव। क्या बात समझ आई? पक्की बात एकदम। अब देख दूसरे क्वाड्रेंट में देख, दूसरे क्वाड्रेंट में बेस नेगेटिव है, इसका मतलब कि कॉस भी नेगेटिव और टेन भी नेगेटिव। पॉजिटिव क्या? साइन और कॉस। पॉजिटिव क्या? साइन और कॉस। तो दूसरे वाले ट्रायंगल जो क्वाड्रेंट है उसमें साइन, साइन और सीकेंट बेसिकली, साइन और कॉसिकेंट, साइन और कॉसिकेंट, तो साइन और इसका उल्टा कॉसिकेंट, ये दोनों पॉजिटिव हैं, ये दोनों पॉजिटिव हैं। तो तीसरी क्वाड्रेंट में देख, बेस और परपेंडिकुलर नेगेटिव, बेस और परपेंडिकुलर नेगेटिव, तो साइन और कॉस नेगेटिव है ना। पर देख बेस और परपेंडिकुलर नेगेटिव ना, तो नेगेटिव ने नेगेटिव को मार दिया तो टेन पॉजिटिव, टेन पॉजिटिव तो कॉट भी पॉजिटिव, मतलब तीसरी क्वाड्रेंट में टेन और कॉट पॉजिटिव।
तीसरी क्वाड्रेंट में टेन और कॉट पॉजिटिव। क्या तुम्हें बात समझ आई? टेन और कॉट पॉजिटिव। अब देख चौथी क्वाड्रेंट में देख, सिर्फ परपेंडिकुलर नेगेटिव है, तो परपेंडिकुलर नेगेटिव मतलब साइन भी नेगेटिव और टेन भी नेगेटिव। पॉजिटिव कौन? कॉस और सीकेंट। तो कॉस और सीकेंट पॉजिटिव। क्या तुम्हें बात समझ आई? पक्की बात एकदम, सोच ले। तो देख सुन, मैंने क्या ड्रॉ किया यहाँ से, एनालिसिस क्या ड्रॉ किया, ये सब थोड़ी करते बैठेंगे पेपर के अंदर कि इतना सब कौन पॉजिटिव कौन नेगेटिव। देखो सुनो, आज की बात में ये बात याद रखूंगा, क्या क्या कि ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये पहली क्वाड्रेंट, ये दूसरी क्वाड्रेंट, ये तीसरी क्वाड्रेंट और ये चौथी क्वाड्रेंट। पहली क्वाड्रेंट में ऑल पॉजिटिव, ठीक है, आफ्टर स्कूल टू कॉलेज या cinema, where wherever you want to go, college जाना है तो कॉलेज, सिनेमा जाना है तो सिनेमा। देखो सुनो, ऑल पॉजिटिव, साइन और उसका उल्टा कॉसिकेंट पॉजिटिव, टेन और उसका उल्टा कॉट पॉजिटिव, यहाँ पर कॉस और उसका उल्टा secant positive, after school to college. ये याद रखना है कि पहले क्वाड्रेंट में सारे पॉजिटिव, दूसरे में साइन और कॉसिकेंट पॉजिटिव, तीसरे में टेन और कॉट पॉजिटिव, चौथे में कॉसिकेंट और कॉस, क्या बोलते हैं, कॉस और सीकेंट पॉजिटिव। ठीक है, पक्की बात एकदम, बात याद रह जाएगी। After school to college, after school to college, after school to college, after school to college, याद रह जाएगी भाई, इतनी बात तो अपने को कोई समस्या नहीं है। और सुनो, देखो ध्यान से सुनो, और बढ़िया बढ़िया बात बताता हूँ, सुनो देखो ज़रा ध्यान से। मान लो ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो बेटा अगर मान लीजिए कि अपन ऐसे चलना शुरू करें तो एक्स एक्सिस पर अगर मान लो कोई लाइन ऐसे ही हो तो वो एक्स एक्सिस कितना एंगल बना रही है, जीरो डिग्री। भाई मान लो एक्स एक्सिस पर ही कोई लाइन हो तो वो एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रही है, जीरो डिग्री। मान लो एक्स एक्सिस ऐसी और वाई एक्सिस ऐसी, तो इनके बीच में एंगल कितना है, ये एंगल है पाई बाई टू, ये एंगल है पाई बाई टू। मान लो एक्स एक्सिस ऐसी और वाई एक्सिस ऐसी, मतलब दूसरी एक्सिस ऐसी, तो ये यहाँ से यहाँ तक का एंगल कितना, वन एटी। वन एटी को पाई भी बोलते हैं, वन एटी को क्या बोलते हैं बेटा, पाई भी, अरे बोलते हैं कि नहीं बोलते वन एटी को, वन एटी को पाई भी बोलते हैं। तो क्या बोल लो, या तो तुम इसे पाई बोल लो या फिर टू पाई बाई टू बोल लो, अरे बात तो एक ही है। देख जीरो से pi by two, pi by two से two pi by two, pi by two से two pi by two, two pi by two बोल लो या तो पाई बोल लो। बेटा जानते हो जब मैं छोटा था ना, मेरे को ये सब बिल्कुल समझ ही नहीं आता था, एकदम मंद बुद्धि होता था मैं, पर मैंने बहुत बार प्रैक्टिस करी, मैंने बहुत बार लिख लिख के देखा, लिख लिख के देखा, लिख लिख के देखा, फिर मेरे को सब आने लग गया, है ना। अब देखो तुमको पढ़ा रहा हूँ मैं, तो अगर अपने को कभी दिक्कत आए समझने में, अपने को लगे कि अपने से नहीं हो रहा, तो अपने को हिम्मत हारनी बिल्कुल भी नहीं है, अपने को बस चीज़ें बार बार लिख लिख के देखनी है, बार बार लिख लिख के देखनी है, फिर अपने को वो चीज़ आने लग जाएगी। पेशेंस रखना है, उसमें घबराना होने की कोई, घबराई होने की कोई आवश्यकता उसमें नहीं है, ठीक है भाई। तो देख सुन, तो जीरो से पाई बाई टू, फिर टू पाई बाई टू, बेटा इस एक्सिस को बोलते हैं थ्री पाई बाई टू, इसको बोलते हैं three pi by two. Three pi by two मतलब कितना एंगल, अच्छा पाई का मतलब कितना, वन एट्टी ना, तो थ्री पाई बाई टू का क्या, क्या मतलब है, देखो थ्री पाई बाई टू का मतलब बताता हूँ, देख सुन, थ्री पाई बाई टू ये आया नब्बे, नौ तिया सत्ताईस, मतलब दो सौ सत्तर डिग्री, मतलब कितना दो सौ सत्तर डिग्री। इसका मतलब कि जब आप यहाँ से चलना शुरू करके टुई ऐसे घूम जाओगे ना तो आप 270 डिग्री का एंगल घूम लोगे। कितना एंगल घूम लोगे? 270 डिग्री का एंगल घूम लोगे। और उसमें नब्बे अगर और जोड़ दें तो देख सुन, pi by two, two pi by two, three pi by two, four pi by two. तो फोर पाई बाई टू मतलब कितना? टू पाई। मतलब कितना? टू पाई। मतलब या तो आप इसे जीरो डिग्री बोल लो या तो आप इसे टू पाई बोल लो, बात तो एक ही है। देखो ध्यान सुनो, देखो जीरो से पाई बाई टू, फिर उससे टू पाई बाई टू, उससे थ्री पाई बाई टू, उससे टू पाई। घबराहट होने की कोई आवश्यकता नहीं है भाई साहब, नॉर्मल सी बात है, मुझे समझ आती है। तो आज के बाद मैं ये बात याद रखूँगा कि ज़ीरो से पाई बाई टू का मतलब है कि ज़ीरो से नाइन्टी, ज़ीरो से नाइन्टी डिग्री, ज़ीरो से नाइन्टी डिग्री, मतलब कि ज़ीरो से नाइन्टी डिग्री तक के जो भी एंगल बनेंगे वो पहली क्वाड्रेंट में बनेंगे। कहाँ बनेंगे? पहली क्वाड्रेंट में। फिर 90 से लेके 180 तक के एंगल कहाँ बनेंगे? दूसरी क्वाड्रेंट में। फिर 180 से लेकर 270 तक के एंगल कहाँ बनेंगे? तीसरी क्वाड्रेंट में। फिर 270 से लेकर 360 तक के एंगल कहाँ बनेंगे? चौथी क्वाड्रेंट में। तो मैंने क्या पाया कि पहले क्वाड्रेंट में ज़ीरो डिग्री से 90 डिग्री तक के एंगल बनते हैं, दूसरी क्वाड्रेंट में 90 डिग्री से 180 डिग्री तक के एंगल बनते हैं, तीसरी क्वाड्रेंट में 180 डिग्री से 270 डिग्री तक के एंगल बनते हैं, चौथी क्वाड्रेंट में 270 डिग्री से 360 डिग्री तक के एंगल बनते हैं। इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है, नॉर्मल सी बात है, अब मुझे समझ आती है। पक्की बात एकदम, सोच लो, तुम्हारे मन में कोई घबराहट तो नहीं है ना? पक्की बात है एकदम। चलो तो एक बार इसको नोट करो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। आ जाओ बेटा सुनो, अब मैं तुम्हें कुछ नई नई बातें सिखाता हूँ, देखो मज़ा आएगा तुम्हें, क्योंकि पहली बार पढ़ रहे हो ना तो अच्छा लगेगा, थोड़ा सा डिफिकल्ट लग सकता है एक बार, पर उसे अपन घबराएंगे नहीं, बिल्कुल भी सीख ही लेंगे, थोड़ा सा मन लगा के सीखेंगे ना तो सीख जाएंगे एकदम, ठीक है। सुनो ज़रा ध्यान से, तो अच्छी बातें सिखाता हूँ, सुनो। देखो जानते हो सवाल किस तरह का बोला जाएगा? सवाल इस तरह से बोला जाएगा कि फाइंड द वैल्यू ऑफ, है ना, टेक्निक फिर सिखाऊंगा, पहले तो मैं सवाल बताता हूँ कि सवाल क्या पूछा जाता है। सवाल पूछा जाता है कि फाइंड द वैल्यू ऑफ, बोलेगा साइन 120 डिग्री या फिर कॉस वन बोलेगा 150 डिग्री, ऐसा बोल देगा, ऐसा बोल देगा कि टेन 120 डिग्री, ऐसा बोल देगा, बोलेगा कि कॉस 240 डिग्री। मैंने कहा यार ये तो गड़बड़ हो गई यार, इतना सबकी वैल्यू मेरे को कैसे पता चलेगा, है ना, ऐसा बोल देगा। या फिर बोलेगा कि सीकेंट 120 डिग्री। तो अब मैंने तो इन एंगल के ऊपर वैल्यू पढ़ी ही नहीं भाई, मैं तो 90 तक की वैल्यूज जानता हूँ, इसके अलावा मैं कुछ भी नहीं जानता, मेरे को तो उतनी ही वैल्यू पता है ना। तो बेटा सुनो, इस तरह के सवालों को करने की क्या इसको प्रतिक्रिया होती है, कैसे इसको सवाल करते हैं, कि क्या टेक्निक होती है, मैं आपको बताता हूँ, सुनो जरा ध्यान से। देखो क्या सवाल बोला गया, ऐसे बोला गया, क्या क्या करा गया, पहले पॉइंट क्या बोला गया, बोला गया कि write the angle, write the angle In terms of, in terms of multiple, multiple of pi by two, मतलब कि जो भी एंगल हो उसके पाई बाई टू के मल्टीपल में उसको लिख लो। तो घबराना मत, बिल्कुल एक एक पॉइंट में अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, बिल्कुल एग्जांपल ले लेके तुमको सब कुछ आएगा, मेरी गारंटी है, ठीक है। तो क्या बोला कि write the angle in terms of, uh, multiple of pi by two. फिर क्या बोला, हिंदी इंग्लिश में मिक्स करके लिखूंगा एकदम ताकि मजा आए तुमको, ठीक है। फिर क्या बोला कि अब ये देखें, अब ये देखें कि ये एंगल, कि ये एंगल किस क्वाड्रेंट में है, किस क्वाड्रेंट में है, और उस क्वाड्रेंट में, और उस क्वाड्रेंट में, उस क्वाड्रेंट में वो रेशो, रेशो मतलब जो भी साइन कॉस जो भी तुमको निकालना है, वो रेशो पॉजिटिव है या नेगेटिव, पॉजिटिव है या नेगेटिव, ठीक है। फिर क्या बोला गया कि अगर, अगर ध्यान सुनो, अगर एंगल पाई बाय टू के ऑड मल्टीपल में है, ऑड मल्टीपल में है तो फंक्शन चेंज होगा, फंक्शन चेंज होगा। कैसे चेंज होगा? बोला साइन को चेंज करेंगे कॉस में, कॉस को चेंज करेंगे साइन में, कॉस को चेंज करेंगे साइन में, साइन को चेंज करेंगे कॉस में, और कॉस को चेंज करेंगे भैया साइन में, टेन को चेंज करेंगे कॉट में, कॉट को चेंज करेंगे साइन में, ठीक है। एक साथ बार बार लिखता है, ऐसे लिख देता हूँ उसको, ठीक है। और क्या, और क्या, और बोला कि सीकेंट को चेंज करेंगे कॉसिकेंट में और कॉसिकेंट को चेंज करेंगे सीकेंट में। सर लिख दिया इतना सारा, मेरे को कुछ नहीं समझ आया सर। अब सुन, अब समझ आएगा, एक बार जरा इसको नोट कर, फिर मैं बताता हूँ। एक बार कर जरा नोट कर एक बार अच्छे से इसको, फिर मैं बताता हूँ क्या कहना चाह रहा हूँ मैं। सुनो बेटा, देखो सवाल के माध्यम से समझते हैं। क्या समझते हैं? देखो सवाल बोला गया, पहला ही सवाल बोल दिया गया कि इसकी वैल्यू बताओ। क्या बोला कि बोला ऐसे है, फंक्शन ऐसे दिया हुआ है, कैसे बोला कि फंक्शन ऑफ थीटा है, बोला कि साइन 120 डिग्री, ठीक है, ऐसा बोला गया, फंक्शन ऑफ थीटा तो नहीं है ये, बोला कि साइन 120 डिग्री की वैल्यू बताओ, साइन 120 डिग्री की क्या बताओ, वैल्यू बताओ। तो पहला पॉइंट क्या लिखवाया था मैंने तुम्हें, मैंने बोला था कि जो भी अंदर एंगल दिया हो उस एंगल को पाई बाई टू के मतलब कि 90 के मल्टीपल में लिखो। कैसे लिखो, 90 के मल्टीपल में लिखो। तो मतलब क्या अपन इसको ऐसा लिख सकते हैं, कैसे, साइन 120 डिग्री को ऐसे लिख सकते हैं, देखो 90 प्लस 30, कैसे लिख सकते हैं? 90 प्लस थर्टी। तुम्हें बात समझ आई? या फिर ऐसे लिख लो, sine pi by two plus thirty degree, ऐसे लिख सकते हैं क्या नहीं लिख सकते? हाँ सर बिल्कुल लिख सकते हैं। अब मुझे एक बात बताओ कि ये एंगल किस क्वाड्रेंट में है? 120 डिग्री का एंगल किस क्वाड्रेंट में है? बोला सर सेकंड क्वाड्रेंट में, क्योंकि 0 से 90 पहली और 90 से 180 दूसरी, तो 120 कहाँ आया? दूसरी क्वाड्रेंट में आया। कहाँ आया? दूसरे क्वाड्रेंट में आया। बहुत बढ़िया भाई, मैंने बना लिया साइड में। हालाँकि ये सब चीज़ें तुम फिर ओरली कर पाओगे, ठीक है। पहली क्वाड्रेंट, दूसरी, तीसरी और ये चौथी। पहली में ऑल पॉजिटिव, दूसरी में sine positive, after school to college ना, साइन और कॉसिकेंट पॉजिटिव, तीसरी में टेन पॉजिटिव और कॉट पॉजिटिव, और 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 चौथी में कौन कौन पॉजिटिव? सीकेंट पॉजिटिव और कौन? कॉस पॉजिटिव, सीकेंट पॉजिटिव और कॉट पॉजिटिव। अच्छा ऐसा होता है क्या? अब ध्यान से सुनो, ध्यान सुनो। तो मैंने क्या बोला कि सर कौन सी एंगल, कौन से क्वाड्रेंट में है? बोला सर दूसरी क्वाड्रेंट में। कौन से क्वाड्रेंट में है? दूसरी क्वाड्रेंट में। तो क्या दूसरी क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है? ये था, देखो क्या था अपने पास, तो ये था sine pi by two plus thirty degree. बोला दूसरी क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है क्या? मैंने कहा हाँ होता है। तो आपका जो आंसर आएगा वो पॉजिटिव होगा। आपका जो आंसर आएगा वो कैसा होगा बेटा? पॉजिटिव होगा। अच्छा भाई बहुत बढ़िया। अब ये देखें कि ये एंगल में पाई बाई टू का इवन मल्टीपल है कि ऑड मल्टीपल है? तुम बताओ pi by two even multiple है अपने आप का या ऑड मल्टीपल है? अरे ऑड मल्टीपल है, एक से तो मल्टीप्लाई करोगे तब तो पाई बाई टू मिलेगा। तो अगर ऑड मल्टीपल है तो फंक्शन चेंज होगा, साइन किसमें चेंज हो जाएगा? कॉस में, और आंसर आ जाएगा कॉस थर्टी डिग्री। आंसर आ जाएगा प्लस कॉस थर्टी डिग्री। और कॉस थर्टी की वैल्यू तो मैं जानता हूँ ये कितनी होती है, under root three by two. तो आपका आंसर कितना आ गया, साइन वन ट्वेंटी डिग्री क्या हो गया, under root three by two. बिल्कुल मत घबराओ, अभी और सवाल करते हैं, अभी ऐसे थोड़ी ऐसे थोड़ी पीछे छोड़ूँगा तुम्हारा। देखो सुनो, अब बोला सर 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 ध्यान से देखो सर, वन ट्वेंटी डिग्री को सर ऐसा लिख ना लिख के सर ऐसा लिख दूं तो 180 degree sir minus sixty degree sir, तभी भी तो एक ही बात है। आपने बोला था कि पाई बाई टू के मल्टीपल में लिखना, ये भी पाई बाई टू का मल्टीपल है सर, ये भी 90 का मल्टीपल है, तो ऐसे लिख सकता हूँ क्या? मैंने कहा हाँ बेटा बिल्कुल लिख सकता है। सर फिर तो गलत आंसर आएगा। मैंने कहा नहीं गलत आंसर नहीं आएगा, देख तू ध्यान से सुन। तो साइन पाई माइनस सिक्सटी, यही तो मतलब है तुम्हारा भाई, या फिर क्या मतलब है कि two pi by two minus sixty. बोला हाँ सर बिल्कुल। मैंने पूछा बच्चे को कि कौन सा क्वाड्रेंट है ये? बोला सर क्वाड्रेंट तो अभी भी दूसरा ही है ना। मैंने कहा हाँ बिल्कुल ठीक कह रहा है तो क्वाड्रेंट तो भैया दूसरा ही है। और दूसरे क्वाड्रेंट में साइन कैसा? पॉजिटिव, तो आया पॉजिटिव, तो आया पॉजिटिव, कोई परेशान होने वाली बात नहीं। अब बताओ कि पाई बाई टू खुद का इवन मल्टीपल है कि ऑड मल्टीपल है? बोला सर इवन मल्टीपल है, तो इसका मतलब फंक्शन चेंज नहीं होगा, इसका मतलब फंक्शन चेंज नहीं होगा। और तुम खुद बोलो साइन सिक्सटी की वैल्यू कितनी आती है? Under root three by two आती है। भाई साहब गणित है ये, कहीं से भी कान पकड़ लो, कुछ भी चेंज होने वाला नहीं है। पक्की बात एकदम, सोच ले। अभी इतना जल्दी पीछा नहीं छोड़ रहा तुम्हारा, टेंशन मत लो। देखो सुनो, ऐसे देखो, और सवाल करते हैं अभी। मैंने कहा देख बच्चे को मैंने बोला कि बेटा ये सवाल कर, चल तो क्या सवाल कर? मैंने बोला बेटा टेन टू फोर्टी डिग्री, टेन टू फोर्टी डिग्री। क्या तुम्हें बात समझ आई? क्या एंगल बोला मैंने? टेन टू फोर्टी डिग्री। अच्छा भाई करो जरा एक बार वीडियो को स्टॉप करके देखो, ट्राई करो। करा तुमने? देखो सुनो, तो टेन टू फोर्टी डिग्री को बच्चा बोला सर ऐसा लिख दूं, कैसा? Tan two seventy degree minus thirty degree. मैंने कहा बिल्कुल सही लिखा तूने, क्योंकि टू सेवेंटी तो पाई बाई टू का मल्टीपल होता है, और कौन सा मल्टीपल होता है? थ्री पाई बाई टू कहते हैं ना इसको, क्या कहते हैं इसको? थ्री पाई बाई टू और माइनस थर्टी डिग्री। अब ध्यान से सुनो, बताओ ये एंगल कौन सी क्वाड्रेंट में है? तीसरे क्वाड्रेंट में। तीसरे क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव होता है क्या? हाँ पॉजिटिव होता है, तो अपना आंसर पॉजिटिव आएगा, अपना आंसर पॉजिटिव आएगा। और सुनो, three pi by two odd multiple के इवन मल्टीपल, तुम बोलो ऑड मल्टीपल के इवन मल्टीपल, ऑड मल्टीपल है, ऑड मल्टीपल है तो फंक्शन चेंज करेगा, टेन किसमें चेंज कर जाएगा? कॉट में चेंज कर जाएगा। कॉट थर्टी डिग्री की वैल्यू रख दो, वही तुम्हारा आंसर है, आंसर आ जाएगा अंडर रूट थ्री, आंसर आ जाएगा अंडर रूट थ्री। इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। क्या तुम्हें बात समझ आ गई? पक्की बात? बच्चा बोला सर ऐसे नहीं करूँगा सर, सर मैं तो ऐसे करूँगा। कैसे करूँगा? ऐसे करूँगा सर, 180 प्लस करके लिखूंगा। तो 180 प्लस करके अगर बच्चा लिखे तो कितना प्लस करना चाहिए? 60 प्लस करना चाहिए। कितना प्लस करना चाहिए? 60। बोले सर ऐसे आंसर गलत आ जाएगा। मैंने कहा देख बेटा गलत नहीं आएगा बिल्कुल भी। आओ सुनो, कौन सा क्वाड्रेंट है? थर्ड क्वाड्रेंट है। थर्ड क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव, तो आपका आंसर आएगा पॉजिटिव, आपका आंसर आएगा बेटा पॉजिटिव। इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। अच्छा भाई आंसर पॉजिटिव आ गया। बोला सर 180, 180 डिग्री तो अपने आप का इवन मल्टीपल है, इवन मल्टीपल है तो फंक्शन चेंज होने वाला नहीं है। तो टेन सिक्सटी, टेन सिक्सटी का आंसर कितना आता है? अंडर रूट थ्री, तो आंसर चेंज होने वाला नहीं है। तो कैसे भी लिख ले उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। पक्की बात एकदम, सोच ले, कोई घबराहट तो नहीं है मन के अंदर अभी भी, सोच लो एकदम पक्की बात है। अच्छा भाई और देखो, ध्यान से देखो, मैंने बच्चे को बोला कि बेटा मान ले ऐसा है कि साइन 150 डिग्री है, कितना है? साइन 150 डिग्री। तो साइन 150 को कैसे लिखें? ऐसे लिख लो, मैं तो कहता हूँ लो 180 डिग्री माइनस थर्टी डिग्री, ऐसे लिख सकते हैं, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। बोला कौन सा क्वाड्रेंट है? बोला सर दूसरा क्वाड्रेंट है। दूसरे क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है। अरे दूसरे क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है तो आंसर कैसा आएगा? पॉजिटिव। आंसर कैसा आएगा? पॉजिटिव। और ये कैसा है, ये कैसा है बोलो तुम? ये इवन मल्टीपल है कि ऑड मल्टीपल है? ये तो इवन मल्टीपल है, तो ये आया साइन और थर्टी, साइन और थर्टी, साइन थर्टी की वैल्यू होती है कितनी? वन बाय टू, तो आंसर आ गया। ऐसे मैंने बच्चे को बोल दिया, मैंने कहा ऐसे नहीं करते, अपन ऐसे करते हैं, टेन वन फिफ्टी डिग्री, क्या करते हैं? टेन वन फिफ्टी डिग्री। तो टेन वन फिफ्टी मतलब कि टेन को भी ऐसे लिख देता हूँ, कैसे? One eighty degree minus thirty degree, ऐसे लिख दिया ना। और बोलो सेकंड क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव के नेगेटिव, नेगेटिव, तो आंसर आएगा नेगेटिव। और ये कैसा मल्टीपल है? इवन मल्टीपल है, तो फंक्शन चेंज नहीं करेगा, टेन का टेन ही रह जाएगा। और टेन थर्टी डिग्री कितना होता है? Under root three, one by under root three, तो, तो ये आया कितना? माइनस का वन बाई अंडर रूट थ्री, क्योंकि माइनस तो एक पहले से था। तो I hope अब आपको समझ आ गया होगा। बस दो ही चीज़ों का ध्यान रखना है, पहला कि किस क्वाड्रेंट में एंगल, और दूसरा उस क्वाड्रेंट में पॉजिटिव है कि नेगेटिव, ठीक है। तो उस हिसाब से आंसर पॉजिटिव या नेगेटिव आएंगे। और तीसरा कि वो फंक्शन चेंज करेगा कि नहीं करेगा, फंक्शन चेंज करेगा कि नहीं करेगा।
अगर पाई बाई टू का ऑड मल्टीपल है, अगर पाई बाई टू का एक, तीन, पाँच, मतलब पाई बाई टू के साथ आप क्या देख लो, एक, तीन, पाँच, सात देख लो, तो फंक्शन चेंज करेगा, फंक्शन चेंज करेगा। और अगर आप पाई बाई टू के साथ में दो, चार, छः, आठ देख लो तो फंक्शन चेंज करने वाला नहीं है भाई साहब। इतना सही उसका फंडा है, इसके अलावा और कुछ भी उसमें लेना देना अपना नहीं है। पक्की बात एकदम, सोच ले। इसके अलावा कुछ और फॉर्मूले जो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ, जो कि आज के बाद तुम हमेशा याद रखोगे कि sine n pi is equal to zero हमेशा। साइन एक पाई, दो पाई, तीन पाई, चार पाई, हजार पाई मैं तो कहता हूँ जीरो। भाई साहब तू कहेगा तो इसी मेथड से प्रूव करके दिखा दूंगा। तू टू पाई की वैल्यू खुद से प्रूव कर लियो, चार पाई की वैल्यू खुद से प्रूव कर लियो, कितनी आएगी? जीरो आएगी। भाई साहब कितनी आएगी? जीरो आएगी। इसके अलावा cos n pi is equal to minus one to the power n is equal to minus one to the power n. इसका मतलब कि अगर एन की वैल्यू वन हुई तो आंसर आएगा माइनस वन, मतलब cos pi minus one, cos two pi one, cos three pi minus one, cos four pi one, cos five pi minus one, cos six pi one, cos seven pi minus one, cos eight pi one. क्या बात समझ आ गई? पक्की बात एकदम, सोच लो। तो ये बेसिक बेसिक फार्मूले हैं। और सुन लो, और सुन लो, एक और होता है, होता है sine minus theta is equal to minus sine theta. तो दिमाग लगा तो साइन माइनस थीटा का क्या मतलब है कि टू पाई माइनस थीटा या फिर जीरो माइनस थीटा। अरे टू पाई या जीरो बात तो एक ही है, तो देखो माइनस साइन थीटा आ जाएगा, प्रूव कर लेना। और cos minus theta, cos minus theta is equal to cos theta, cos minus theta is equal to cos theta. तो ये फॉर्मूले कुछ मैंने आपको और बता दिए। तो ये बेसिक से फॉर्मूले हैं, इसके अलावा मुझे याद होने चाहिए कुछ और फॉर्मूले देखो और बताता हूँ, फिर अपन वीडियो को स्टॉप करेंगे, ठीक है। करो ज़रा एक बार, चलो आओ देखो। तो उससे पहले ये रहा आपका होमवर्क। अब आप मुझे ये कैलकुलेट करके बताएंगे और हर एक बच्चा एक पेपर पर लिखकर इसको पर्सनली मेरे नंबर पर भेजेगा। इससे मुझे ये पता चल जाएगा कि कौन बच्चा काम कर रहा है और कौन बच्चा सिर्फ फालतू टाइम पास कर रहा है, ठीक है। तो उसे तो यही पता चल जाएगा कि वीडियो किस किस ने देखी एक तो, और साथ साथ किसने होमवर्क करके देखा, तो पता चल जाएगा अपने को, है ना। क्या क्या फाइंड the value of, सवाल पूछा गया, फाइंड the value of, क्या सवाल है पहला, sine minus thirty, sine minus thirty, दूसरा कॉस माइनस सिक्सटी, तीसरा टेन माइनस फोर्टी फाइव, चौथा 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 साइन टू वन जीरो, पांचवा टेन टू थ्री फाइव। क्या बोला, टेन टू थ्री फाइव या टू फोर फाइव कर लो, अच्छा रहेगा, टू फोर फाइव, अच्छा भाई टेन टू फोर फाइव। और क्या बोला, और क्या बोला, एक और सवाल दे देते हैं चलो, कि कॉस टू टू जीरो, ये सब वैल्यू तुम्हें आनी चाहिए भाई साहब, हंड्रेड एंड टेन परसेंट आनी चाहिए, पक्की बात एकदम, सोच ले। एक और सवाल देखो, अगर तुम्हें Trigonometry थोड़ी सी आती है तो बोला गया कि if sine is equal to, uh, sine theta is equal to three by five, ऐसा बोला कि sine theta is equal to three by five, then Then find the value, ये जानबूझ के दिया है मैंने सवाल तुम्हें, अच्छा सवाल है then find the value of cos theta and tan theta, ठीक है। एक ये हो गया आपका सवाल, ठीक है। इसके अलावा देखो बेटा कुछ दो चार बेसिक फार्मूले लिख देता हूँ, ठीक है, उन्हें आप याद रखना आज के बाद, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूले याद रखने, इसमें मेरा कुछ भी नहीं है, ठीक है। ध्यान से देखो तो क्या फार्मूले हैं, कुछ फार्मूले, फार्मूले टू रिमेंबर, फार्मूले टू रिमेंबर। क्या फार्मूला उसमें, पहला पहला फार्मूला है साइन, पहला फार्मूला है साइन ए प्लस बी का फार्मूला। क्या है, साइन ए प्लस बी का फार्मूला। मैथमेटिक्स में आप लोगों को पढ़ाया भी होगा शायद सर ने ना, मेडिकल वाले बच्चों को नहीं पढ़ाया, बस तो उन्हें मैं पढ़ा देता हूँ, याद करना है बेटा। ये साइन ए प्लस बी का फार्मूला क्या है, sine A cos B plus cos A sine B, ठीक है। दूसरा formula cos A plus B का, दूसरा कॉस ए प्लस बी का क्या लिखा, cos A cos B minus sine A sine B. तीसरा फार्मूला साइन ए माइनस बी का, तीसरा formula sine A minus B का, तो sine A cos B minus cos A sine B. चौथा फार्मूला कॉस ए माइनस बी का, चौथा formula cos A minus B का, तो cos A cos B plus sine A sine B. क्या तुम्हें चारों फार्मूले याद रह जाएंगे? क्या तुम्हें चारों फार्मूले याद रह जाएंगे? अब ध्यान से सुनो जरा एक बार। तो दोनों फार्मूले में देखना, ऊपर वाले दोनों फार्मूले में if we put, if we put A is equal to B in one and two, in one and two, तो देखो बेटा क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा कॉस टू ए, ये हो जाएगा cos two, sine two A, ये हो जाएगा कॉस टू ए, है ना। A is equal to B put कर दिया, is equal to A sum, तो ये हो जाएगा साइन टू ए, ये हो जाएगा कॉस टू ए। तो फिर देखो फॉर्मूला किस तरह से मॉडिफाई हो जाते हैं। देखो सुनो, ऐसे हो जाएगा कि sine two A is equal to two sine A cos A is equal to two sine A cos A, और cos two A is equal to क्या हो जाएगा, sine square A minus cos square A, sine square A minus cos square A, ऐसा ऐसा हो जाएगा, सॉरी हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा cos square A minus sine square, ऐसा हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, cos square A minus sine square A. अब बेटा सुन जरा ध्यान से देख मैंने क्या करा, मैं कहता हूँ कि चल इसमें ना क्या करते हैं कि कॉस स्क्वायर ए जोड़ देते हैं और साइन और कॉस स्क्वायर ए को घटा देते हैं, ठीक है, ऐसा करते हैं। तो देखो क्या मिला, cos two A is equal to, देखो मैंने क्या करा, सुनो वो बताता हूँ, cos square A minus sine square A, मैंने क्या करा, देख सुन सुन मैंने क्या करा, मैंने कहा देख सुन कॉस स्क्वायर ए को ही जोड़ देते हैं और कॉस स्क्वायर ए को ही घटा देते हैं, इसकी तबीयत पर कोई असर पड़ने वाला नहीं। तू ध्यान से देख, तू ध्यान से देख, तू ध्यान से देख, तो क्या हो जाएगा ये? हम्म, अच्छा एक काम करते हैं, काम करते हैं, काम करते हैं कि कॉस स्क्वायर ए को नहीं साइन स्क्वायर ए को जोड़ते हैं, साइन स्क्वायर ए को घटाते हैं। देखो सुनो, अच्छा है, सवाल की तरह करते हैं इसको, रटना कुछ भी नहीं है, देखो ध्यान सुनो, ध्यान सुनो। तो cos two A is equal to, सुनो जरा ध्यान से सुनो, तो cos square A minus sine square A. अब मैंने क्या करा, ध्यान सुन, मैंने साइन स्क्वायर ए ही जोड़ दिया और साइन स्क्वायर ए ही घटा दिया, इससे कोई परेशानी वाली बात नहीं है ना। इसकी तबीयत पर क्या असर पड़ा, साइन स्क्वायर ए जोड़ दिया, साइन स्क्वायर ए घटा दिया। अब ध्यान सुन, तो sine square A plus cos square A, ये क्या बना वन, ये क्या बना वन माइनस, बेटा देखिए साइन स्क्वायर ए और ये साइन स्क्वायर ए, तो क्या बना टू साइन स्क्वायर ए, क्या बना टू साइन स्क्वायर ए। तो एक फॉर्मूला मेरे पास ये बन गया, क्या बन गया कॉस टू ए। बेटा मैंने कुछ भी इसमें से रटा हुआ नहीं है, देखिए एकदम सवाल की तरह सॉल्व करते हैं तो गलती हो जाती है तो पकड़ में आ जाती है कि हाँ यार गलती है। इसी तरह से आपने भी रटना नहीं है, इसको समझना है अच्छे से, ठीक है। सुनो जरा ध्यान से, तो क्या क्या फॉर्मूला बताया, एक फॉर्मूला तो ये आया, क्या आया sine two A is equal to two sine A cos A, और एक क्या आया cos two A is equal to one minus two sine square A. इसके अलावा चार फॉर्मूले ये रहे, इसके अलावा चार फॉर्मूले ये रहे। तो अगर ये चार फॉर्मूले मुझे याद हैं तो बाकी दो तो ये आ ही जाएंगे, है ना। इसके अलावा एक और फॉर्मूला और होता है, सुनो, टेन का भी एक फॉर्मूला होता है, वो होता है टेन ए प्लस बी। क्या आया tan A plus tan B divided by one minus tan A tan B. Non medical वाले बच्चे तो जानते हैं, सर ने पढ़ा दिया होगा अभी तक, है ना बेटा। अगर इसी में माइनस हो जाता तो, माइनस हो जाता तो ये दोनों के दोनों साइन जो हैं वो पलट जाते, मतलब कि अगर टेन ए प्लस बी के बजाय टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला होता तो ये दोनों साइन पलट जाते, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं, ठीक है। चलो, तो ये बेसिक चीज़ें थी, ये बेसिक Trigonometry थी जो मैंने आपको पढ़ाई। अगर इतनी आपको समझ में आ गई तो अपना काम हो जाएगा, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं। चलो एक बार इसको अच्छे से नोट करो, फिर अपन मिलते हैं अगली वीडियो में, ठीक है। सवाल मुझे करके ज़रूर भेजना, होमवर्क है तुम्हारा ये, अरे क्या है तुम्हारा होमवर्क है, अच्छे से करके भेजना इसको, ठीक है। चलो बाय बाय, टाटा।